कि वेरी वेरी गुड इवनिंग तो आल अफ यू तो नैशनल इंकम में को मैंने जो है इसके टॉपिक्स को चैप्टर में डिवाइड किया है जिसकी चैप्टर नंबर वन में मैंने आपको टाइपस ऑफ गुड्स के बारें बताया था और वहीं पर मैंने आपसे इंटरमीड गुड्स और फाइनल गुड्स के उपर डिसकर्शन किया था और उसमें हमने डिफिनिशेट भी किया तो हम टाइपस ऑफ गुड्स को जो चैप्टर नंबर मैंने वन रखा था अब चैप्टर नंबर टू जहां पर आप स्टोक एंड फ्लो और आप सर्कुलर फ्लो के बार स्टॉक किसे कहते हैं देखिए हर एक वो चीज जिसको आप एक पॉइंट अफ टाइम पर मेजर हो सकता है कर सकते हैं मतलब कि जिसको काउंट करने के लिए जिसका मेजरमेंट के लिए आपको कोई लंबे समय अबदी की रिक्वार्मेंट नहीं है आप किसी भी पॉइंट पॉइंट फेम दो चीज़ हूती है एक होता है और एक aftrasp उसके लिए करद सकता है उसे पंपलएक को बता दो टाइंगे जिसफेंगे जुषसमय की नीडे बट एक point of time किसी शणा बता दो उस सीच को तो ऐसी कोई भी goods, कोई भी commodity जिसका measurement एक point of time पर हो सकता है उसको हम stock कहते हैं तो जाइड सी बात है उन चीजों का calculation एक point of time पर हो सकता है जिसको already पूरी तरगी से develop किया जा चुका है जो अभी हो रहा है उसको तो आप measure करी नहीं सकते हैं एक point पर लेकिन जो already हो चुका है उसको आप क्या कह सकते हो उसको आप एक point of time पर measure कर सकते हो जैसे मैं आपसे पूछों कि आपके account में कितने पैसे पड़े हुए है तो इसके लिए आपको एक point of time की ही need है आप फ़र से नहीं बता देंगे जी मेरे account में इतने रुपे पड़े में तो आपके account में जो पैसा है जो balance है वह आपका stock के अंदर आएगा लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि इस month में आप कितना कमाने वाले हैं या इस month के आपके income क्या होगी तो आप बोलोगे सरी तो इस month के end पर ही जाके पता चलेगा कि मंत की income क्या होगी क्या overtime लगेगा क्या incentive रहने वाला है क्या off होने के पर कटेगा यह तो month के end भी पता लगेगा तो आप मुझे एक महिना दीजिए फिर मैं आपको बता पाऊंगा यह बता पाऊंगी कि यह कितना salary है मेरी तो यह salary है न यह आपका क्या हो गया जिसको calculate करने में एक period का requirement है तो उसको flow कहते हैं और जिसको calculate करने में point of time की need होती है उसको हम stock कहते हैं यह चीज के लिए रही तो पता लगा आपको stock क्या है flow क्या है जिसको किस पर मेजर कर सकते हैं जिसको हम एक point of time पर मेजर कर सकते हैं तो यहाँ पर इसके लिए जो है इंपोर्टेंट है point of point in time यह मेजर है तो जब यह अपना आंसर लिखें तो आप कोशिश कर सकते हैं कि वहाँ पर जो में में बाते हैं वहाँ पर आप अंडरलाइन करके चलेंगे तो आपके मार्स और ज्याद़ चार पांच नम्मर तो आप गें कर जाओगे पर नॉर्मल मार्स से ऐसा करने से पेपर इन बातों को धान रखा करें आप फर एक्जांपल स्टॉक आफ गोर्स इन दा गोडाउन एज उन 31 जन्वरी 2021 हलो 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 हन्ज है तो आपके पास यहां पर क्या है इट मेंस टॉक वैरिबल आर नॉट टाइम डाइमिंशनल इस टॉक को कैलकुलेट करने के लिए किसी टाइम ओ पीरेड की डाइमिंशनल की नीड नहीं है अबदी की जरूरत आवसकता नहीं है क्लियर हैं तो स्टॉक कि क्या है जिसको एक समय बिंदू पर मापा जा सके ऐसी कोई भी वस्तू जिसकी मातरा को एक समय बिंदू पर मापा जा सके, उसके लिए किसी परकार की समय अबधी की आवसकता ना हो, उस परकार की वस्तु को हम स्टॉक कहेंगे. Some more example of stock variable are national wealth, national capital, हमारी national wealth क्या है? यह हमारे nations को पता रहती है. नेशनल, capital, money supply, etc. हमें पता है कि हमारे एकनामी में कितने लाग क्रोड रुपए की मनी की सप्लाई है? जैसे कि जब नोट बंदी के जब दौर था, तो उसमें जैसी नोट बंदी वहा तो मीडिया में बात आगी थे इतने लाग क्रोड रुपए को आप कैसे बदल देंगे? तो कहीं नहीं हमें बहुत पहले सी मालम थी, एक पॉइंट अफ टाइम की नीड थी, तो यह सारे एक्जामपल किसके हैं आपके, यह स्टॉक के आपके एक्जामपल है, वट इस दा मेनिंग आपका बेस्मन रहा है, अभी जो आपके मन में सवाल जरूर होगा, पेपर में स उसको आप करनेट कर पाओ, कि चीजें क्या है, आप अंसर को पढ़ेंगे तो आपको बार बार फाइनल गूर्स, इंटरिमीडियर गूर्स बीच में लिखा हूँ आएगा, तो आपको पढ़ने से, रीडिंग करने से समझ में आएगा, कि यह क्या चीज है, क्योंकि उसको बताया गया है, तो जो आपके words है, उसको मैं समझा रहा हूँ, कौन सी चीज क्या होती है, what is the meaning of flow, flow क्या है, वो flow मतलब जो अभी flow में है, जो अभी चल रहा है, या फिर जिसको measurement के लिए एक period of time की need होगी, उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम flow बोलेंगे, तो flow variable referred to that variable which is measures over period of time, एक time के आप सकता होती है, for example production of our goods during the month, के इस मन्त में कितना production हो का January में, तो January पूरा एक period of time को represent कर रहा है, हाँ अगर होता 5th January, तो वो एक point of time की बात कर रहा है, बट January क्या होगे आपका, पूरा पूरा एक महिना हो गया, पूरा एक period of time की बात कर रहा है, तो आप किसी goods को अगर आपको stock कहना है, या फिर आपको flow कहना है, तो उसके time dimensional को check किया करो आप, आप goods को देख कर के आप नहीं कह सकते हैं, कई बाद time dimensional given होता है, 2021, birth rate in the year 2020, clear है, तो 2020, ये आपके जो time dimensional है, ये पूरा एक साल लेकर के चल रहा है, तो ये भी क्या है आपका, जब एक time, एक duration क आपके बात कर रहा है, तो वहाँ पर वो चीज क्या हो जाती है, आपके आपके लिए वो flow जाती है, national income in the year 2022, अगर national income का कोई एक date देता, clear है, तो वो हमेरे लिए क्या हो जाता, वो ही चीज मेरे लिए stock में consider हो जाती, लेकिन 2020, तो कभी भी एक time dimensional की बात कर दे, तो ये हमार पास में क्या होगा, ये हमारे पास में flow होगा, the period of time could be a day, period of time किसे कहते हैं, a day, a week, a year, etc, it means flow variable are time dimensional, as they are measured for a period of time, अब यहाँ पर stock and flow के इंदर differentiate अगर हम करते हैं, तो क्या differentiate करेंगे, तो आप भी समझ चुके है, meaning में, कि stock को एक point of time में measure किया जाता है, तो लिख रखा है, stock variable refer to that variable which is measured at particular point of time, और flow के बारे आँ समझ चुके हैं, जिसके लिए क्या चीए, एक period of time चीए, तो flow variable refer to that variable which is measured over a period of time time dimensional, तो इसमें कोई time dimensional की need नहीं है, तो क्या है, it does not have a time dimensional, it has a time dimensional, ठीक है, magnitude can be measured over a period of time, nature of concept, ठीक है न, it is a strategic concept, और it is a dynamic concept, देखेगा, जो चीज ऑलेड़ी calculate हो चुकी है, जिसका काम, जो की countable है, उसको हम static concept कहते हैं, लेकिन जो चीज प्रोसेस में चल रही है, आगे उसमें changes आ सकते हैं, जिसको time dimensional की need होती है, उसको हम dynamic concept कहते हैं, example, production of stock का, production of India as the 31st March 14, देखेगे मैंने इससे पहले production को flow में एक्जामपल में लिखा है न, आपने दिखा भी, ब production के बारे में क्या कहता, flow कहता, यहाँ पर मैं flow के example में लिख रहा हूँ, ठीक है, लेकिन यहाँ पर मैंने flow कह दिया, और यहाँ पर मैंने इसी production को किस में लिख रहा हूँ मैं, stock में, बताए ऐसा क्यों, चुकि वहाँ पर एक period of time के बारे में बताया हुआ था, और यहाँ पर एक point of time बताया गया है, total number of Maruti car in Delhi, यहाँ पर time dimension पर discussion नहीं है, लेकिन Delhi में कितनी Maruti car है, यह Maruti car company को आप उसे पूछेंगे, आप RTA लगाएंगे तो आपको बता देगा, कि वहाँ हमारी Delhi के इतनी Maruti car है, ठीक है न, वो यह नहीं बोलेगा, अभी ठहर जाओ एक साल, रो आपके पास में, आपके नेशनल वेल्थ और नेशनल इंकम दो अलग लग चीज़े, नेशनल वेल्थ के हमारी संपत्ती कितनी है, अब हमारे राष्टर को पता है कि हमारे राष्टर संपत्ती कितनी है, अगर उनसे पूछे बता देगे, लेकिन इस साल का अगर आप नेशनल इंकम पूछेंगे न, तो वो पूरा साल जब एंड होगा, 31st of March, तभी पता तो बताईए, इस एक्जामपल के एक्वोडिंग, एक पॉइंट अफ टाइम है न, तो क्या हो गया यह आपका, यह आपका स्टॉक हो गया, तो इस तरीके साप स्टॉक एंड फ्लो को केटिग्राइज, आप यहाँ पर कर सकते हैं, यह कुछ एक्जामपल लिखे हुए है, हाँ जे, चलिए, ट्रू फॉल्स मैंने इसलिए नहीं करवाए, क्योंकि ट्रू फॉल्स के अंदर ने कुछ कोशन आपके किसके उपर हैं, ट्रू फॉल्स वाले कुशन भी मैंने स्किप करें, क्यों करें, क्योंकि उसमें कुछ रियल फ्लो, नॉमिनल फ्लो के उपर सवाल थे, ठीक है, लेकिन अभी आपको मैंने पढ़ाए नहीं, रियल फ्लो नॉमिनल फ्लो या मनी फ्लो, तो इसलिए मैंने उसको स्किप कर दे आपने पढ़ा था लेकिन फिर भी जिनको याद है मैं आपको बताईथा वहां पर पर एक नौमी मोडल आपने पढ़ाता हुआ जहां पर दो ही सेक्टर थे लो फिलो का मतलब एक जिगह से जाना एक जिगह से निकलना अधूसेऀगे पर पहुचना इसको हम क्या कहते हैं इस तो सबसे पहले हमन ऑब आप świल्य, मृग् विश् dahil चापनाता। जिसमें सिर्फ उ सरफ दो ही सेक्टर को रखा जाता हैً सिर्फ उ सरफ दो ही सेक्टर को रखा जाता है एक रखा जाएगा आपका household और एक रखा जाएगा firm दोई sector है कि नौमी में मान की चलते हैं लेकिन ऐसा है नहीं कि नौमी में सरफ household है मैं मानता हूं कि सारे आपके मेरे सारे परिवार है household है ही मैं मानता हूं firm भी है जहां पर मेरे पिता, आपकी पिता काम करने जा रहे हैं, फर्म भी हैं, दोनों, लेकिन सरफ दोनों ही नहीं हैं, दोसे ज़्यादा है, एक government sector भी है, ठीक है न, एक foreign sector भी है, बहार से भी चीज़ें आती हैं, बहार भी चीज़ें फ्लो होती हैं, गौर्मेंट की थिरू भी चीज़ें आती हैं, और गौर्मेंट पर भी चीज़ें जाती हैं, ख्लियर है, household पर भी आती है, तो बहुत सारी sector से, लेकिन जहां पर सरफ दो ही sector पर चर्चा कर दें, किस-किस पर एक household पर discussion कर दें, किस-किस पर discussion कर दें, एक household पर, जहां पर सर्फ दो ही sector हो, जहां पर सर्फ दो ही sector हो, और एक form, जहां पर सर्फ दो ही sector है न, तो उस economy model को हम क्या बोलते हैं, close economy model कहते हैं, अब देखीगा flow कैसे होता है, इस बात को आप ज़रा समझने की कोशिश कीजिए, एक समय मान की चलि पैसे नाम भी कोई चीज नहीं है, और एक समय था भी ऐसा, अजारों साल पहले जब मुद्रा एं या फिर जब मनी नहीं था, तो आपको पता है कि बाटर सिस्टम हुआ करता था, मतलब कि वस्तू विन में पढ़ना नहीं चला करती थी, वस्तूओं से वस्तूओं का आदा मेरे खेत में जिन चीज का पैरदा नहीं हो सकती है, कü취 यह इसी मेरे खेत में नहीं नहीं हो सकता हम Aggar. तो मैं उसके पास जाओंगा और उससे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि भी आप मुझे आप सकता आप दे दीजिए तो भी मैं आपको देते दूँगा मुझे फाइदा के अमलूगा मेरे पास में चीज़े मैं आपको देता हूं अगर सामने वाले को मेरे चीज़ की नीड हुई तभी वह डील करेगा दरवाइस वह डील क्यों करेगा और किसी वेजिटेरिंग के पास जाकर मुर्गा लेके चला जाओ मैं वह मुर्गा ले लिजे चीनी देजिए वह लेगा मैं क्या करूँगा इस मुर्गे का तो उसमें एक बड़ी समस्था थी बाटन सिस्टम में मैं भी बाटन सिस्टम में लेकर करके नहीं जा रहा हूं पर आप माल के चलिए उस दौर में या फिर आज की दौर में मैं बात करूँ इस समय आप पैसे को भूल जाईए कि दोनों एंगल से देखेना जरूरी है कि फ्लो जो है गुडNext का भी होता है हमारी एकनोमी में और फ्लो जो है पैसे का भी होता है हमारी एकनोमी में दोनों चीजा को फ्लो चलता है पैसे को मैं अब ऑइड कर रहा हम आप सरफ goods के फ़लो पर धान रखेगे सभसे पहले क्या होता है cabinet goods के व्लो की बात करूं सभसे पहले क्या होता है कि household से ही भगरा सारे चीज़ फर्मों तक पहुचती है कोई फर्म ऐसे ही नहीं चल जाती है एक household से चीज़़ा जाती है farm के पास में household से क्या farm के पास जो भीLife US जो भी संसाधन लगते हैं आपने form के पास्वाय करना देखे जो रिसोर्स आ अपने देखे वो सारे resources कहां से आते हैं वो सारे resource एक household से तो आते हैं किया सकते हैं household से एक इस उसको देता है इसको उसको लेंट देता है जमीन कहां से जाता है एक और क्या देता है इसको एक हाउसोड से क्या जाता है लेबर और एक हाउस होड़ से क्या जाता है एंट्रेप्नियोर लैंड मतलब भूमी पूंजी लेबर आप जानते ही है श्रम इसको आप कहेंगे और इंट्रेप्नियोर मतलब उद्यम इसको समझे लीजिए आप क्योंकि यह आपके लिए नया वर्ड हो सकता है इंट्रेप्नियोर होते कोन हैं वो लोग जो कि रिस्क को अपण करते हैं और शेकान अगर खेती कर रहा है तो उसके पास का एक तो अब देखेगा एक फ़र्म के लिए चाहिए क्या होता है इस वी जमीन कहां से आता है क्या आपने आप सब्सक्राइब करने के लिए चाहां से लेवर पूद से जाता है आपके पिता मेरे पिता जो काम पर आज जा तो जा रहे हैं उसके बात atau जो एक रिसक लेने वाला इनसान हों कहां तो निकलता है अगर आज अम्बानी जिटने परिवार परिवार किया है सबसे पहले में आप जितने भी परिवार चाहिं आने का परिवार सब्सक्राइब नहीं तो निदर न संज मैं यह इसको लुख को नहीं बोलेंगे इसको फेक्तर ठीक है, फेक्टर सर्विसिस, ठीक है जी, फेक्टर और इसको हम जो है हिंदी में कारक, क्लियर जी, क्या बोलेंगे इसको हम, फेक्टर बोलेंगे इसको हम कारक बोलते हैं, इन चीजों को, तो कई बार फेक्टर और कारक इसको रिसोर्स भी कह सकते हैं, लेकिन जनरली आपको इन पीले तो यह आपक्र रहा है तो यह चीजे पहले कहाँ जाती है यह जो है फिर मिश प्र्म क्या करता है इन चीजों का लैंड मंर वर इंट्रेप्र का इस्तेमाल करके क्रेस। तो ए क्या करेगा फल्म जो है किसमें लगाने फैनल गोड्स एन्स सर्विस्स में इसको फर्म करेगा नहीं करेगा और फिर वह फर्म करकरके वापस इसको कहा लोटा देगा आओषव्ड पर लटा देगा सब्सक्राइब करें तो जो भी फर्म इस्तेमाल कर रहे हैं जो मैं कर रहा हूं एक दिन में उस सार था मैं तो नहीं बनाता हूं तो मतलब क्या है कि एक household से फैक्टर सर्विसिस जाती हैं और यह सारी फैक्टर सर्विसिस जो है गुर्द सर्विसिस बनती है अपनी अपनी जिगह उपर और यह वापस हम तक वापस लॉट करके यही तो होता है लोगों को क्यों काम पर होना जरूरी है सवाल यह है लोगों को अमीर बनाने के लिए ह है और नोट जिस कागच पे चापना है वह कागच भी हमारे पास में है ही तो लोगों को अमीर बनाने के लिए नोट चाप चाप करके नोटों का बंडल बना बना करके दरवाजे के रख देना चाहिए कि हम पांच करूट है पडोशी में देखे तो भाइया उसके पास फटास पास में जब मशीन है आपके पास में जब कागज भी आपके पास में है तो क्यों गरीब कर रखाए देश्को पैदे चाप-चाप के बिताते हैं यह है कि चलो पैसा आजाए लेकिन जो मनी ना वो कोई गुड्स और सर्विस नहीं है इस बात कुछ समझना होगा मनी देखे खाएंगे तो पेट तो भर नी जाएगा मनी को ओरने से आपकी थंड भी नहीं रुख जाएगी मनी से आप नहा भी नहीं सकते फी भी नहीं सकते तो मनी ना तो कोई गुड्स है ना तो कोई सर्विस और जीवन जीने के लिए गुड्स और सर्विस की रिक्वार्मेंट होती है मनी क्या है मनी एक माध्यम है कि मीडियम है जिससे की गुड्स सर्विस का फ्लो हो सके अगर मैं आपको मैं सेवा दे रहा हूं यहां पर मैं टीचिंग कर रहा हूं क्यूंकि आपने क्या करा पेड़ कोर्स इसमें आप लोगों ने अपनी फीस समिट करा अब ऐसा तो यह मुझे जिच चिच की आव सकता है मैं एक स्वाटर के जोड़ता है मैं बच्चे से बोलूं कि फॉरं कि आप मुझे पैसा दे रहे हैं मुझे मालूम है इस पैसे का मैं कोई भी इसतेमाल डिरेक्ट अपने आपको सटिस्फाइट करने में नहीं कर सकता हूं तो मझे विश्वास है कि आपके इस पैसे को ले करके जब मैं बाजार में पहुंचूंगा जहां पर मेरे को आगे पैसा पास करें ले लेगा तो मनी स्राफ वह सरफ एक मीडियम है कोई गूर्स नहीं है लेकिन अगर आप इस बात को मानिएगा कि जब सबके पास पहुंच जाएगा तो खायर कोई तो पूरे देश के वारे में सोचता नहीं है तो इंडिजिवल लेवल पर सोचता है यह वहवार देश में हर उस इंसान का हुजाएगा जिस तक पैसा पहुंचा है और सब दक पैसा पहुंचा देए तो वह उसक्राइगा मैं तब आपको पढ़ा होगा तो आफर का लास्ट जा चुका है वैसे आपका तो यहां पर आपके पास में तो यहां पर आपके पास में। तो आपको 30 किलो मिल जाएगा सब दो दो कोड़ों पर गुंबरे मजार में समान डूड़ रहा है का है और कुछ देखनी रहा है सब कुछ खा लिए ना टमाटर ना प्याच टमाटर पैद वाले अपने घर बैठ गए अ कई थोड़ा बहुत मिला तो टमाटर प्याच के आपक यह चुक्कि अप्र टो हुआ नहीं पैसा तो आगया तो पैसा आया आपके दिमांड तो आ गई बजब चीजे बनी ही नहीं इस केर सिटी आपने बढ़ा दी चीजों की तो बहुत स्कार सिटी बढ़ा दी आपने तो बायर्स में कॉंपेटिसन आ गया कि रहा कॉन सब्सक्राइब तो अब देश में आकाल जैसे पैदा हो जाएगी जहां पर गूर्सन सर्फिस का प्लो कम हो जाएगा अब मुझे तो नहीं तो खाने के लिए जो है चीजें मिल रही है ना एलेक्टिसिटी घर पर आ पा रही है ना तो मुझे लेबर मिल रहे हैं मुझे घर का कंशिशन काम करने के लिए तो कहीं नहीं जो मेरे लाइफ काzinho कंफट्ट में जा रहे क्या और उल्टा जो है गरीब हो गए बैकवर्ड हो गए लोगा जीवन पहले से जादा संगर्स भरा हो गया तो इसलिए कोई सरकार के पास मशीन होते हुए भी लोग एक्षा पैसा नहीं चापते हैं इस सवाल का जवाब को मिला है नहीं मिला क्लियर है इसलिए देश को आग जो स्रेश्ट मिश्रा पुछना है कि इंडिया कब तक एक डवलप कंट्री हो जाएगी जब एसल के बच्चे सुरू से अपने पढ़ाई करना सुरू कर देंगा नहीं जिस दिन इस देश में देवन से उस दिन हमारा देश देश डवलप कंट्री हो जाएगी क्यूंकि बच्चे डवलप कंट्री कब हो जाएगे देखेगा यह ऐसा नहीं कि कोई पॉइंट टाइम होता है कि बचाइब को जो आजादी पॉपलेशन नहीं होता है हम जो है डवलपिंग कंट्री है और धीरे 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 एक टाइम ऐसा जरूर आएगा जबकि एम्प्लॉइमें करने वाले तो इसके लिए क्या हो रहा है वह समस्या है भुकमरी है तो यह आपको जो यह प्रॉलम करेट करता है तो कोई टाइम और पिरेट नहीं होता है हां do हांजी तो फिर मैं इस फ्लो के ऊपर बात कर रहा हो तो थिस फ्लो में आपको समझना होगा कि लोगों को काम पर पैसा लोगों पर प्लस में उससे पहले सामान भी तयार होकर कि बाजार में जा रहा है तो वो पैसा क्या करेगा वो सामान को ले क्योंकि मार्केट के अंदर और उसका लाइफ पहले से बैटर हो जाएगा इसलिए इंप्लॉइमेंट के थिरो लोगों के पास में पैसा डाला जाए वह एक बैटर जो है सिच्विशन रहती है तो क्या सर्कुलर फ्लो में मैं आपको यह बता रहा हूं इसमें गूट्स और सर पूरी हो पा रही है तो इसी को यह जो फ्लो है ना यहां पर मैंने किसको मैंने गौर्रमेंट को नहीं लिया मैंने फॉरण को नहीं लिया सरकार भी होती है और फॉरण भी होता है लेकिन मैं इसको अलर्ट टॉपिक है टू इकनामी मॉडल ठीकनामी मॉडल फॉर इकनामी म है तो हो मिय जब को मिन्स को हम क्या बोलते हैं इससी को हम बोलते हैं है अब यह सुझ में आए आपको अभी मनी फ्लो मैंने अक्षे पढ़ाया नहीं में रियल फ्लो पढ़ा रहा हूं आपको और रियल फ्लो का मतलब सीधा साही है कि एक हाउसोल्ड से लेंड लेबर क्याबडन इंट्रिपनियोर मतलब की भूमी पूंजी और श्रम और उद्यम यह एक परिवार से फर्मों तक पहुंचता है फर्म इन चीजों का इस्तेमाल करकर करके वह एक गूर्ण सर्विसिस का ब्लक्षिन करती है और उसको बापस परिवार के पास में उचीजें लॉट कर गए आ जाती है और इस तरीकी के फ्लो को हम क्लोज इकनॉमी मोडल में हम जो है तू सेक्टर फ्लो कहते हैं और जो यह आपके गूर्ण सर्विसिस पर फोकस्ट है इसको हम क्या बोलते हैं इसको हम रियल फ्लो कहेंगे और इसको हम फिजिकल फ्लो कहेंगे अगर आप मनी फ्लो की बात करें तो मनी देखेगा गूर्ण सर्विसिस की में शुरुबात कहां पास से होती है रहाँ जो बात करता है लेकिन मैं बात कर रहा हूं किसकी मनी फिलो की तो मनी मेरे घर में पैसा आता कहा थे हैं कि money flow में हमारे पैसा कहा साता है इसलरी मिलती है न महीने की तुझसे कि मान लीजे फंद से पैसा कैसे आएगा आपने क्या करा आपने फ्रॉम को लेंड दिया तो फ्रॉम को बदले में क्या देगी हाउसवल्ड को रेंड देगी पैसे की बात कर रहा हूं मैं अगर है अगर आ तो पैसे की शुरुवात कहां से निकलना होता है तो फ़्रम पहले क्या पे करती है रेंट इंट्रस वेज़िस एंद प्रॉफिट किसको हाउसोल्ड को हाउसोल्ड इसको क्या करता है इसको एक्सपेंस कर देता है किस पर फाइनल गुड्स पर हाउस्टोड करता नहीं है तो बापस पैसा कहां पहुंच गया तो आपका यह यह जो मैं बता रहा हूं इसमें मनी के बारे में बात कर रहा हूं इसको हम मनी फ्लो कहते हैं समझें तो रियल फ्लो बेसिकली एक फिजिकल फ्लोव है जो कि फैक्टर श्रविसे बात करूं अब बदलें में फिनिश्ट जो है वह एक फ्रम से हाउस फ्लोड को यह जाती है इस तकी चीजिये आपके पास पर जाती है इंट्रस्ट और वापस वह उसको गूड्स के आप प और फिर मैं क्या सकता हूं कि जो आप पिंक लाइन वाले जो आप यलो लाइन का देख रहे हो आप उपर वाला यह हमारा क्या है यह हमारा जो है रियल फ्लो है और जो आप पिंक लाइन का देख रहे हो इसको हम क्या बोलते हैं इसको हम मनी फ्लो कहते हैं यह चीज में आपको सब्सक्राइब एक रियल फ्लॉव एक मनीफ्लो ठीक है आपके गर्ण दाकन स्थ रियल फ्लो मत्तब जहां पर गुड़ संग सर्विसिस का फ्लोव होगा जैसे देख रहे हैं कि क्या हो रहा है कि रियल फ्लोव में कहां से स्टार्ट होगा हाउसोल्ड से क्या जाएगा फ्यक validating real flow refer to the flow of factor factor services from household to firm part to start work from household to firm and the corresponding flow of goods and services from firms to household or from second agay business which is household as seen in the diagram इसको फिजिकल फ्लो भी हम कहते हैं मरी बात समझें सब्सक्राइब का मतलब तो यह होता है ना कि सबके पास रहने के लिए अच्छा मकान हो खाने के लिए अच्छा बोजन हो पहने के लिए अच्छे कपड़े हो सबका जीवन इस तरह किसा अगर सबका जीवन मेरे एक जीवन की बात निकरता तमाम आवादी का जीवन ऐसा हो तो कहीं न कहीं जो है खुशियां और संतुष्टी भी आएंगी और कैसे मैनेज करेंगे जो जिस पर ट्रांसपोर्डेशन इस उसने कैसे करेंगे उनका जीवन कितना कठें हो रहा है क्लियर है तो यह दोनों सिंबल है एकनोमी ग्रोथ का सीधा था मतलब होता है कि लोगों के जीवन को आसान जो है बनाया जाए तो आज से आपको इंतिजार बाला एकनोमी घ्रोथ का है मंजी मनी फलोव में क्या होता हुई पापस रुट करते हैं सबसे पहले इस फाहर से होती है यह कहां जाता है यह आपका household के पास जाता और household क्या करता है इसको consumption expenditure कर देता है goods and services पर तो money flow refer to flow factor payments from the firm कहां से start होता है फर्म से to household for their factor services and corresponding flow consumption expenditure from household to firms clear जी as seen in the diagram जैसे अब diagram message को आप देख भी पा रहे हैं clear जी और इसी को money flow को हम क्या कहते हैं nominal flow भी कहते हैं तो आपका real flow को हम physical flow कहते हैं और money flow को हम nominal flow भी कहते हैं यह बात समझ में आपको आई या नहीं है तो आज हमने flow में एक basic सी बातों को हमने पड़ा real flow and money flow में meaning तो it is the flow of the goods and services and money flow it is the flow of the money between the firms and household kind of exchange it involves the exchange of goods and services it involves the exchange of money ठीक है नब देर में भीदा difficulties of the barter system make difficulties आती थी नहीं या इसमें कोई भी difficulties नहीं आती है alternative name it is known as the physical flow and nominal flow यह बात सोच में आपको है clear है तो बच्चे कई बार हम बड़े इडवांस कोश्चिंगे भी थियारी करते हैं और करना भी चीए हमें लेकिन पेपर में टूइस्ट हो जाता है और हम आसान चीजों को नहीं पढ़ते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं भी आप फाइक सेमेस्टर एक्जाम आपने दिया तो उसमें क्या हुआ कि कुछ स्टुडेंट का शायदा हो सकता है कि वह बड़ा बेसिक सवाल को सब्सक्राइब करना है तो फिर क्या ही कर लोगे आप इसलिए हमें सब कुछ कबर करना है ठीक है बेसिक से एडवांस क्लियर है जी तो आज सिंपल एकनामी अजम्शन अब देखेगा नेस क्लास में इसको हम कंटीनियू करेंगे और एकनामी मोडल में फ्री जो है एकनामी मोडल को भी लेकर कि आओंगा जहां पर गवर्मेंट और लीकिज क्या होता है इस बात को समझेंगे और नोट बंदी क क्लियर है